नमस्कार दोस्तों, जब bollywood मीट्स मोदी, भारतीय सिनेमा मनोरंजन का एक बढ़िया स्रोत है। सिनेमा को समाज का दर्पण माना जाता है। समाज में जो कुछ अच्छी बुरी घटनाएं घटती हैं उनकी झलक फिल्मों में देखी जा सकती है और इसी सिलसिले में pm narendra modi जी ने फिल्म इंडस्ट्री से नई पीढ़ी के कलाकारों को इस बात का चर्चा करने के लिए बुलाया था कि कैसे फिल्में समाज पर असर डालती हैं। गुरुवार को दिल्ली में प्रधानमंत्री narendra modi ने bollywood के नौजवान स्टार्स को लेकर एक बैठक बुलाई थी। ये बैठक bollywood के यंगस्टर स्टार्स को लेकर की गई थी। फिल्म मेकर और लेखिका अश्विनी अय्यर तिवारी यंगस्टर्स की पूरी टीम के साथ pm modi से मिली। बैठक में इस बात पर चर्चा हुई कि सिनेमा में क्या-क्या बदलाव लाया जाए। सूत्रों के मुताबिक बैठक में और भी कई अहम मुद्दों पर चर्चा हुई थी। इस बारे में बात की गई कि देश निर्माण में हिंदी सिनेमा का बड़ा योगदान रहा है। वहीं टिकटों पर जीएसटी घटाने पर सभी स्टार्स ने pm modi को शुक्रिया अदा किया। ये बैठक ऐसे समय में हुई जब bollywood में तीन राजनीतिक फिल्मों पर प्रभाव डाला गया है। इसमें विवादित film the accidental prime minister, Uri the surgical strike और खुद प्रधानमंत्री पर बन रही बायोपिक का नाम शामिल है। इस बैठक को फिल्म मेकर karan johar और महावीर जैन ने आयोजित किया है। ranveer singh और karan johar के अलावा बैठक में ranbir kapoor, alia bhatt, film toilet एक प्रेम कथा की अभिनेत्री भूमि, ekta kapoor, विकी कौशल, वरुण धवन, सिद्धार्थ मल्होत्रा, rohit shetty, राजकुमार राव और फिल्म बधाइयों के एक्टर ayushman khurana भी शामिल हैं। इस मीटिंग में bollywood के युवा चेहरों को खास तौर पर शामिल किया गया है। इस मीटिंग में bollywood और यंग bollywood स्टार्स की अहमियत को लेकर भी चर्चा की जाएगी। बैठक का उद्देश्य भारतीय संस्कृति पर फिल्मों के प्रभाव पर प्रकाश डालने के साथ-साथ सिनेमा और समाज को कैसे जोड़ा जाए ये भी है। प्रधानमंत्री जी की ये सिनेमा और समाज को जोड़ने की एक अच्छी कोशिश है। सिनेमा तेजी से परिवर्तित होते समाज को ही दर्शाता है। सिनेमा और समाज एक दूसरे के पूरक भी है। व्यक्ति थोड़ी देर के लिए ही सही अपने दुखपूर्ण संसार से बाहर आ जाता है। जिस प्रकार साहित्य और समाज का दर्पण कहा जाता है, उसी प्रकार आज सिनेमा भी समाज का दर्पण बनता दिखाई दे रहा है। तो ये जो चीजें प्रधानमंत्री कर रहे हैं, सिनेमा से भी बहुत सारी चीजें वो, अ, देश में परिवर्तित करना चाहते हैं और उनकी जो नेक सोच है वो देश को आगे बढ़ा रही है। अगर आपको भी लगता है कि उनका ये कदम बहुत ही अच्छा था, जनहित के लिए था, तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें बता सकते हैं, अपनी राय हमारे साथ साझा कर सकते हैं। Thank you so much. Keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।